नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। Welcome to my new vlog. तो जी शाम का टाइम हो गया। सबसे पहले तो आज है छोटी दीपावली। आप सभी को छोटी दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपके जीवन में भी, हमारे जीवन में भी ये त्यौहार ऐसे ही मना रहे, सबके खुशियाँ ऐसे ही रहे, भगवान खूब सारी खुशियाँ दे सबको। तो यहाँ देखिए गुड्डू ले जा रही है चाय, इसके पापा के दोस्त आए हुए हैं, ऊपर है छत पर, तो ये चाय देकर रही दे आ बेटे, भाग के नहीं तो कहेंगे कितनी देर हो गई। और ये है मम्मी जो मेरी सासू माँ है,
दूध काट देंगे बस।
<laughs> मैं भी अपना काम पकड़ी होगी, दूध काट देंगी। पता नहीं मुझे बिठाएगी क्या होगा अगर मैं निकाल लूँ। बिठा लगी, चलो देखती हूँ मैं दूध निकाल लूंगी। और देखे कपड़ों का ढेर, कितने सारे कपड़े धोए आज हमने, बहुत सारे कपड़े धोए। रुचि जा रही ऊपर उतारने और ऊपर से ही घेर रही है खाट पे, ऊपर से ही फेंक रही, क्योंकि इतने चक्कर लगेंगे फिर कौन लगावेगा बार बार इधर उधर।
ये छट जाएंगे।
हाँ अब बस इनकी तय करके धरनी। आज तो इतने सारे कपड़े हो रहे थे, नहीं सूख रहे मम्मी है, अच्छे से सूख गए होंगे, काफी देर के धो रखे, सूख गए, धूप बढ़िया, ड्रायर करके डाल लेते हैं। तो जी यहाँ सी कपड़ों की तय भी होगी। और लगभग शाम के बज गए हैं पाँच, और शाम का जो evening routine है वो शुरू होगा। और जो भी हम दीपावली की तैयारी करेंगे, जो भी जैसे जैसे हम पूजा पाठ करेंगे वो सब आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। आज छोटी दीपावली है, बहुत से लोग तो मनाते हैं इसको, बहुत से नहीं मनाते, लेकिन हम मनाते हैं। और हम कैसे कैसे करेंगे वो सब आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। तो दीपावली मनाने से पहले तो अपने काम पे लग जाते हैं सब, तो काम करना है। अब शाम का शुरू हो गया, सुबह का तो ख़त्म हो गया था, अब काम करना है हमें। सबसे पहले निकालना है दूध। तो देखती हूँ अगर मुझे बिठाएगी तो मैं दूध निकाल लूँगी गाय का। चलो चलते हैं। और यहाँ देखिए दोनों बाप दी क्या कर रहे हैं, दोनों बैठे एक समोसा में लग रहे हैं दोनों बाप दी। क्या खा रही है, मजे आ रहे दोनों के, दोनों चटोरे हो रहे।
इनके ही बन रही दिवाली आज अच्छे से।
हाँ इनकी मन रही, देख दोनों के दोनों समोसा में बड़े पड़े हैं, बाप दी किसी को पूछ भी नहीं रहे। तो यहाँ इन दोनों का चल रहा है समोसा का काम। तो यहाँ देखिए यह है गाय, और गाय का हमें निकालना दूध। और आपने अगर मेरी पहले वीडियो देखी होगी तो हमारी दो गाय थी, तो एक गाय दे दी है क्योंकि मम्मी से अब इतना काम नहीं होता इसलिए, और अब एक ही रखी है, एक का ही दूध बस बहुत हो जाता है। बहुत दूध तो चलो ज़रूरत होती है, लेकिन करने की करने की ज़रूरत काम ज़्यादा हो जाता था तो मम्मी से नहीं हो पाता था, और छोटी गुड़िया भी थी, तो इस वजह से मम्मी ने एक गाय किसी को दे दी है और एक ही रखी है। और ये है इसका बछड़ा। क्या हुआ?
और ये जो वो गाय थी है ना पहले, जिसका मैं दूध निकाल रही थी, वो मारती थी, उसकी ये बछड़ी है। पहले ये छोटी सी थी, ये देखिए बड़ी होगी, अभी सब पालेंगे, ये वाली पाल लेंगे। और ये दूध देती है, अब मैं इसका निकाल लूँगी दूध। बछड़ा पूरा परेशान हो रहा है दूध पीने के लिए, अपने टाइम से पहले बोल गया, लाओ मैं डाल देती घास।
तो जी अब है शाम का टाइम और मैं निकाल रही हूँ गाय का दूध। और ये अब एक ही गाय है, आपने देखा होगा पहली वीडियो में मेरे दो गाय थी यहाँ पर, लेकिन एक गाय दे दी है मम्मी ने किसी को, क्योंकि मम्मी से अब नहीं होता इतना काम, इतना क्या होता ही नहीं, बहुत कम होता है, मतलब बीमारी रहती है, वे पड़ी रहती है, और इसलिए एक गाय दे दी है उन्होंने किसी को और एक ही रखी है। तो यहाँ बस मैं दूध निकाल रही हूँ और वो मार रही है चोकर, और ये लात मार रही है, इसके ना थन में कुछ हो रहा, कुछ दिक्कत सी हो रही, मम्मी कह रही थी कि कुछ हो रहा है इसको और दुख लगता है जब दूध निकालते हैं। और निकालना ज़रूरी इसलिए है उस वाले थन का, क्योंकि डॉक्टर ने बोला है जब तक मतलब पूरा दूध इसका निकालना है, अगर इसमें छोड़ देंगे तो ये और भी ज़्यादा दिक्कत आ जाएगी इसमें। तो यहाँ बस मैंने तीन थन का तो पीने के लिए निकाल लिया, और जिस थन में थी थोड़ी सी दिक्कत उसका मैंने अलग से निकाल लिया जग में, क्योंकि वो उसको छोड़ना नहीं, मतलब वो फिर ऐसे खल वगैरह में डाल देंगे या गाय के आगे ही डाल देंगे, वो पीने के लिए यूज नहीं करेंगे। तो यहाँ मैं जब भी उस थन के हाथ लगा रही तो वो कूद रही है, फिर मम्मी कहने लगी लाओ मैं निकाल देती हूँ, कभी लात मार दे। और मम्मी रोज़ निकालती है तो इसलिए उनको ज़्यादा परेशान भी नहीं करती। और मुझे काफ़ी दिन में देखा उसने तो थोड़ा सा वो ओपरा कर रही गाय, ये कह दो <laughs> कि ओपरा कर रही है। तो जी बस दूध निकाल लिया है शाम का, और अब हम खा रहे हैं समोसे और चाय पी रहे। अनुज भैया लेके आए थे बच्चों के लिए, गुड्डू और ईसू ने बोला था चाचू हमें कुछ खाने के लिए ला दो, तो उन्होंने ला दिए थे समोसे। तो मैं दूध निकालने चली गई थी, यहाँ मैं भी खा रही हूँ और चाय पी रही हूँ, और मम्मी भी चाय पी रही है। मम्मी समोसे वगैरह कुछ नहीं खाती, मैं बाहर की बहुत कम चीज़ें खाती हैं, खाती नहीं, घर की बनी हुई तो खा लेती है लेकिन बाहर की नहीं खाती।
तो आज है छोटी दिवाली, तो छोटी दीपावली को हम थोड़े दिए जलाएंगे। तो उसके लिए हम सबसे पहले पूजा करने के लिए पहले सबसे पहले जो दिए होते हैं वो भिगो लेते हैं। तो आज हम सिर्फ 21 दिए ही जलाने वाले हैं। तो ईशु 21 दिए को भिगो देगी पानी में। ईशु धोना नहीं है, उसमें ही रख देना है बस। 21 काउंट करते रहो साथ साथ।
बस यहाँ ईसू ने भिगो कर रख दिए हैं दिए, और ईसू पूरी खुश हो रही क्योंकि उसको नया नया काम मिल गया और आज पहली बार शायद कर रही है वो ये काम। और ये दिए भिगोना रखना ये सब मतलब लड़कियों के ही काम होते हैं। तो यहाँ वे दोनों बहनें अपने काम में लग रही है और यहाँ हम दोनों बहनें लग रहे हैं कपड़ों की तय करने में। आज काफ़ी सारे कपड़े धोए थे हमने और बस ये तय करके रख देंगे वरना फैले रहेंगे।
सो फ्रेंड्स, शाम का टाइम हो चुका है और मम्मा खाना बनाने की तैयारी कर रही हैं। तो पापा जी कुछ बाज़ार से सामान लाए थे, मतलब आज छोटी दीपावली है तो उसके लिए थोड़ा ही सामान लाए हैं आज, तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर देती हूँ। तो सबसे पहले मैं दिखा देती हूँ, वो लाए हैं, मतलब आज छोटी दिवाली है तो वो कम ही सामान लाए हैं। तो ये लाए हैं, ये क्या बोलते हैं इनको, फूलझड़ी, जो फूलझड़ी होती है, ये लाए हैं फाइव मेरे और ईशू के लिए, क्योंकि हम ही दोनों ही करेंगे। और इसका जो स्पार्कल है सारे को नीचे गिर गया। तो एक तो लाए हैं ये, और ये कुछ पटाखे, पर हम हमने अभी तक एक ही जलाया है। मैं पापा को बोल रही थी पॉल्यूशन फ्री वाले लाना, पर वो ये वाले लाए तो कोई बात नहीं। ये है, ये क्या बोलते हैं इनको, मुर्गी बम, मुर्गी बम कुछ ऐसा है। तो ये लाया वो एक पैकेट। और वो ये जो हैप्पी दीपावली जो गेट के ऊपर लगाते हैं, जो गेट होता है उसके ऊपर ये स्टिकर स्टिकर है। तो ये हैप्पी दीपावली, इस पर लक्ष्मी माता जी बनी हुई है। और ये थ्री पीसेस लाए हैं ये। और एक पैकेट लाए हैं <coughs> एक पैकेट लाए हैं कैंडल्स का। तो अभी आज वो यही लाए हैं। तो कल हमने उनको बोला है कल हमको पॉल्यूशन फ्री वाले पटाखे चाहिए, तो देखते हैं वो लाएंगे या फिर नहीं। तो अभी मम्मा बना रही है खाना, देखते हैं क्या बना रही है मम्मा।
तो जो दिए भिगोए हुए थे वो फिर गुड्डू ने ऐसे रख दिए हैं उल्टे करके, जिससे उनका जो पानी है वो निचड़ जाए अच्छे से। थोड़ी देर के लिए रख देगी, लगभग आधा घंटे के लिए, तो पानी निकल जाएगा, तो दिए सूख जाएंगे, फिर अच्छे से जल जाएंगे। तो यहाँ दोनों बहनें लग रही हैं अपने काम में पूरे ज़ोरों शोरों से, और पूरा शौक लग रहा दोनों को करने का।
अब दिए तो आ गए, उन्हें भिगो भी दिया है। तो ये माँ जी बना रही है बत्ती कॉटन की यहाँ पे। वैसे तो रेडीमेड भी आ जाती है, बट हम खुद से बनाते हैं हमेशा। तो ये कॉटन की बत्ती माँ जी खुद से बना रही है। माँ जी ये तो बहुत होगी आज के लिए।
वहाँ कल को काम आ जाएंगे तो वहाँ दर।
अच्छा, और जो माँ जी बोल रही है कि बना देती हूँ, बाकी कल को आ जाएंगी काम।
तो अब है पूजा करने की तैयारी और यहाँ अनुज भैया लग रहे हैं। और आप कमेंट करके पूछ भी रहे थे कि जो रुचि के हस्बैंड है वे कौन है, तो वे यही हैं अनुज भैया, ये रुचि के हस्बैंड है। और ये वीडियो में नहीं आते, मैं इनको बोलती भी हूँ, तो अगर वैसे बैक कैमरे से कभी मतलब वैसे ही बना देते हैं तो भले ही आ जाओ, लेकिन सामने से कैमरे के सामने नहीं आते, ये बहुत शर्माते हैं। तो किसी ने पूछा था तो मैं उनको बता देती हूँ कि ये हैं रुचि के हस्बैंड। तो यहाँ भैया पूजा की तैयारी कर रहे हैं और ये मेरे से छोटे वाले हैं और यहाँ दिए इन्होंने सीधे कर दिया, इनमें रख दिया है बत्ती और एक गुड्डू ईशू भी लगी हुई है साथ में। और मैं रुचि बनाने में लग रहे हैं खाना, तो खाना भी बन जाएगा साथ साथ और फिर शाम की पूजा भी हो जाएगी। तो कुछ लोग तो बड़ी दीपावली करते हैं, छोटी नहीं करते, लेकिन हमारे यहाँ दोनों ही मनाते हैं। छोटी दीपावली को ये करते हैं कि थोड़ा थोड़ा मतलब कम कम कर लेते हैं सारी चीज़, जैसे दिए भी कम जला लेते हैं, कैंडल भी कम जला लेते हैं और बाकी मतलब, लेकिन पूजा ज़रूर करते हैं। और बड़ी दीपावली को थोड़ा ज़्यादा कर लेते हैं, दिए भी ज़्यादा जला लेते हैं और कैंडल वगैरह भी थोड़ा सा और ज़्यादा, मतलब अच्छे से। यह है कि पूजा तो खैर दोनों ही दिन करते हैं, छोटी दीपावली को भी और बड़ी को भी, दिए भी जलाते हैं। और यह है बड़ी को थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ दिए सारे जला लिए हैं, ये लग रही है ईशू भी और गुड्डू भी दोनों जलाने में। और फिर बस दिए जलाने के बाद हमने की है आरती, गणेश जी की आरती की है और माता लक्ष्मी जी की आरती की है। तो सभी का अपना अपना रीति रिवाज होता है, कौन किस तरीके से करता है। और गांव के जो लोग होते हैं वो सिंपल तरीके से ही पूजा करते हैं। हम लोग तो बहुत सिंपल तरीके से ही करते हैं सारी पूजा पाठ, इसी तरीके से। बस यह है कि भगवान का नाम लेते हैं अपने। यह है देखो, मैं तो यही कहती हूँ कि ज़्यादा दिखावा करने में या ज़्यादा ऐसे मतलब बहुत ज़्यादा कुछ करने में ये सब कुछ नहीं ज़्यादा मानना जाता। अपने मन में हमारे भाव होना चाहिए, बस भगवान के प्रति श्रद्धा होनी चाहिए, भाव होना चाहिए, वो सबसे बड़ी पूजा है। अगर हमारा मन साफ है तो वो सब कुछ भगवान उसे भी अच्छे से सुन लेंगे, और अगर मन में कुछ और है और हम पूजा कर रहे हैं तो वो कुछ नहीं लगता। तो खैर अपनी अपनी वो है, जैसे भी हम करते हैं अपने रीति रिवाज से। तो यहाँ बस दिए हमने जला दिए और अपनी आरती भी कर ली। तो आरती करने के बाद फिर बस जो मिनसते हैं, जैसे जो पानी लेते हैं उससे मिनसते हैं। गुड्डू के पापा ही करते हैं ज़्यादातर ये काम सारे, भैया भी कर देते हैं, लेकिन जैसे बड़े जो कोई होता है घर में वो ज़्यादा करते हैं। तो यहाँ और बच्चों का भी पूरा मज़ा आ रहा है। और ये छोटी गुड़िया है आरू, जो रुचि की बेटी है, ये भी देख के पूरे खुश हो रही थी। ये इसको ना जब आरती कर रहे थे तो ये भी अच्छे से आरती कर रही थी, बोलना तो अभी नहीं आता लेकिन गुनगुना रही थी, जैसे सब बोल रहे थे ना ऐसे ही। और पूरा मतलब बहुत मन लगता है, सब इकट्ठे होके एक साथ पूजा करते हैं। तो यहाँ हम सब पूरी फैमिली लगे हुए हैं पूजा करने में। पूजा हमारी हो गई है, बस उसके बाद जो दिए जलाते हैं मिट्टी वाले, वे हम अपने सारे घरों में रखते हैं, सब जगह रखते हैं, मतलब हर रूम में, हर छत पर, ऐसे मतलब हर जगह यह है कि दीप से हम अपने घर को मतलब उज्जवल करते हैं सब जगह। जैसा कहते हैं ना कि हर जगह चांदना करते हैं, ये रोशनी करते हैं, तो वही चीज़ हम दिए और कैंडल लगाकर इस तरीके से करते हैं। आप भी कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप किस तरीके से अपनी दीपावली मनाते हो, छोटी मनाते हो, बड़ी मनाते हो, जो भी जैसे भी। हम तो देखो भाई सिंपल तरीके से मनाते हैं और जिस तरीके से करते हैं वही सब कुछ मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो यहाँ बस उसके बाद बच्चे अपने पटाखे वगैरह जलाने में हो गए हैं स्टार्ट। और ईशु इतनी डर रही थी, पहले तो उसने काफ़ी देर तक जलाई नहीं, ऐसे बोलती रही कि मम्मा आप जलवा दो, पापा आप, लेकिन लग रहा था उसे कि जलाऊं, लेकिन फिर भी डर रही थी वो। और डर के बहुत देर बाद जब दो तीन जल गई फुलझड़ी तो उसके बाद उसने जलानी शुरू करी, लेकिन फिर भी खुश हो रही थी बहुत ज़्यादा। और बच्चे खुश होते हैं तो हम भी बहुत खुश होते हैं, माँ बाप तो अपने आप ही खुश हो जाते हैं। तो बस यहाँ पर बच्चे फिर अब पटाखे जलाएंगे, फुलझड़ी जलाएंगे। तो बस ये थी आज की हमारी छोटी सी दीपावली। आपको कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताना। और बस मैं वीडियो का एंड करूँगी यहीं पर। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तो फिर मिलते हैं एक और नई अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।